एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Adivera point पर। तो दोस्तों, आज खबर आई है स्पेशल एजुकेटर जो अतिथि शिक्षक लगे रहते हैं और साथ में ICT कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर, ये दोनों की जो है सेवाएँ समाप्त करने का आदेश समग्र शिक्षा अभियान मध्य प्रदेश के द्वारा दिया गया है। तो देखते हैं क्या आदेश है। तो देख सकते हैं ये तीस ये भोपाल दिनांक से निकाला गया था, छः तीन तारीख को निकाला गया था। ये आदेश है जो है समग्र शिक्षा अभियान का। इसमें दिया गया है कि अतिथि स्पेशल एजुकेटर की सेवाएँ 31 मार्च 2024 तक लेने हेतु विषयक। देखिए इनका बॉन्डिंग रहती है इनकी। विषयांगन 2023 की वार्षिक कार्य योजना प्राप्त के अनुसार अतिथि स्पेशल एजुकेटर आमंत्रित किए गए थे। वित्तीय वर्ष 23-24 की कार्य योजना 31 मार्च 2024 तक जो है के लिए है। अतः इनकी सेवाएँ कब तक ली जाएँ? इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस तक। इनको जो इनकी सैलरी आएगी केवल इकतीस मार्च 2024 तक आएगी, इसके बाद इनकी सैलरी नहीं आएगी, ना इनको कोई रख सकता है प्रिंसिपल। इसके बाद इनको अलग से बजट किया जाएगा। आगे बताया भी गया है कि 2024-25 जो आने वाला वर्ष है उसकी कार्य योजना की स्वीकृति भारत सरकार से प्राप्त होने के पश्चात अतिथि स्पेशल एजुकेटर को आमंत्रित के निर्देश बाद में जारी किए जाएंगे। मतलब अभी इनका जो है एक साल का काल पीरियड जो है कालावधि समाप्त हो गई है। अगले साल जो वित्तीय वर्ष है चौबीस पच्चीस में, वो अगले साल जब जैसे ही सरकार से अनुमति मिलेगी तो फिर दोबारा फिर रखे जाएंगे। और दूसरा है जो कार्यालय जिला शिक्षा अधिकारी पन्ना का देख सकते हैं, जो IT cell में लगे रहते हैं, IT instructor ICT वाले, कहाँ कंप्यूटर लैब रहती है वहाँ पर रखे, रखे जाते हैं I C T instructor, computer instructor, इनकी भी जो है इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस तक सेवाएं के लिए रख, रखे जाने वाली बात इन्होंने कही है। तो इसमें देख सकते हैं आप तेईस चौबीस की जो कार्य योजना है इकतीस मार्च 2024 तक, कौन? ICT computer instructor. तो इनके लिए केवल कब तक रखा जाना है? इकतीस मार्च 2024 तक। और चौबीस पच्चीस से इनकी भी वही बात करी गई है, भारत सरकार से जैसे ही प्राप्त होने वाले आईसीटी इंस्ट्रक्टर आमंत्रित किए जाएंगे तो पृथक से इनके आदेश जारी किए जाएंगे। अगला वित्तीय वर्ष जो रहेगा हमारा उसमें दोबारा से इनको फिर बुलाया जाएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और ऐसे ही शिक्षा विभाग से जुड़ी सारी खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लें और साथ में आपके साथीगण मित्र जो भी इस विभाग में काम कर रहे हैं उनको ये वीडियो शेयर करें ताकि उनको भी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।